ऐसी कौन सी मुश्किल में थे आप जो आपने बुलडोजर किसी के घर पर चलवा दिया? ऐसी कौन सी मुश्किल आन पड़ी योगी जी कि आपने अपना बुलडोजर किसी के घर पर चलाने की अनुमति दे दी? नमस्कार दोस्तों, दरअसल ये सारे शब्द मेरे नहीं हैं बल्कि कोर्ट के हैं। आज कोर्ट ने योगी आदित्यनाथ के बुलडोजर पर लिए गए फैसले की धज्जियाँ उड़ाकर रख दी। इस तरीके से धज्जियाँ उड़ाई है, ऐसी फटकार लगाई है दोस्तों कि आगे शायद योगी आदित्यनाथ अपनी बुलडोजर कार्रवाई पर अपना कॉलर खड़ा करके वाहवाही ना कर सके, बल्कि दस बार सोचेंगे कि उन्हें क्या किया है। उनके फैसले से किसी परिवार का पूरा का पूरा जमा पूंजी, पूरी की पूरी उनकी जो आ, मिल्कियत है वो किस तरीके से ख़राब हो जा रही है, कैसे ख़त्म हो जा रही है, आज योगी आदित्यनाथ को समझ में आ रहा होगा। आज योगी आदित्यनाथ समझ रहे होंगे कि उनके बुलडोज़र एक्शन से कईयों की ज़िंदगी तबाह हो जाती है, पूरा का पूरा परिवार बिखर जाता है। वैसे तो सोशल मीडिया पर कई यूज़र्स ये कहते हैं कि जिनके परिवार नहीं होते हैं उनको क्या फ़र्क पड़ता है, उनको कोई दर्द नहीं होता है कि किसी का घर टूटे बिखरे, किसी के घर पर बुलडोज़र चल जाए या वो मिट्टी में मिल जाए। जिनका घर होता है, जिनका परिवार होता है, वो समझते हैं। सोशल मीडिया पर और कई विपक्षी नेता भी इस तरीके के बयानात दे चुके हैं। लेकिन आज उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश के हाईकोर्ट के अंदर योगी आदित्यनाथ के बुलडोजर नीति पर जमकर हाईकोर्ट ने बुलडोजर चलाया है। योगी आदित्यनाथ के लिए गए फैसले पर आज हाईकोर्ट की तरफ से, कोर्ट की तरफ से बुलडोजर चला दिया गया है। घर तोड़ने का बड़ा शौक है उन तमाम लोगों को जिनको लगता है कि घर तोड़ देने से न्याय मिल जाएगा, इंसाफ मिल जाएगा। लेकिन आज उस न्याय इंसाफ को किस तरीके से हाई कोर्ट के जरिए रोका गया है और योगी आदित्यनाथ को फटकार लगाया गया है, ये जरूर योगी जी समझ रहे होंगे कि उनके फैसले से क्या कुछ हुआ है। दरअसल दोस्तों, योगी आदित्यनाथ के फैसले पर सुप्रीम कोर्ट तो छोड़िए, उत्तर प्रदेश का हाई कोर्ट भी योगी आदित्यनाथ से जवाब मांग रहा है। एबीपी न्यूज़ के हवाले से खबर आई है कि यूपी सरकार मुश्किल में है, बुलडोजर एक्शन पर हाई कोर्ट सख्त हो गया है। जवाब तलब पूछा है किस प्रक्रिया के तहत आपने किसी का घर गिरा दिया है। दरअसल इलाहाबाद हाई कोर्ट, जी हाँ, इलाहाबाद हाई कोर्ट ने आज योगी आदित्यनाथ पर बरसते हुए, योगी सरकार पर फटकार लगाते हुए ये तमाम बातें आज कहते हुए वो नजर आए। सुप्रीम कोर्ट के बाद अब इलाहाबाद हाई कोर्ट ने भी बुलडोजर की कार्रवाई को लेकर सवाल उठा दिए हैं। हाई कोर्ट ने यूपी के आजमगढ़ में कानूनी प्रक्रिया अपनाए बिना बुलडोजर से घर गिराए जाने पर कड़ी नाराजगी जाहिर की। यूपी सरकार से, योगी सरकार से जवाब तलब तक कर दिया है। कोर्ट ने पूछा कि किस कानूनी प्रक्रिया के तहत आप याचिकाकर्ता के घर गिरा रहे हैं। इलाहाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस प्रकाश पड़िया की सिंगल बेंच ने इस मामले पर सुनवाई की और कोर्ट ने यूपी सरकार से पूछा कि ऐसी कौन सी परिस्थिति थी जिसके चलते कानूनी प्रक्रिया का पालन करना आप भूल गए हैं। याचिकाकर्ता का घर आप कैसे गिरा सकते हैं। अदालत ने इस मामले में यूपी सरकार से जवाब दाखिल करने को भी कह दिया है। इस मामले पर अगली सुनवाई 18 सितंबर को होने वाली है। दोस्तों दोस्तों यूपी सरकार से कोर्ट ने जवाब तलब किया है। आपको बता दें, आजमगढ़ के सुनील कुमार ने हाई कोर्ट में बुलडोजर की कार्रवाई को लेकर एक याचिका दाखिल की थी। जमीन विवाद को लेकर आजमगढ़ के एडिशनल कलेक्टर ने 22 जुलाई को सुनील कुमार के घर को गिराने का आदेश जारी कर दिया था। आरोप है कि सुनील कुमार को सुनवाई का कोई मौका दिए बिना जल्द से जल्द उनके मकान पर बुलडोजर चला दिया गया, उनकी बात नहीं सुनी गई। अब तो मुसलमानों के घर पर बुलडोजर चला चला करता था तो नफरती खुश हो रहे थे। अब देखिए, सुनील कुमार जैसे लोगों के घर पर भी बुलडोजर चल रहा है। अब नफरती क्या करेंगे, कौन सा जश्न मनाएंगे, कौन सा पटाखे, कौन सा फुलझड़िया फोड़ेंगे? क्योंकि मुसलमानों से तो इनको बहुत दिक्कत है, धर्म देखकर इनका नफरत जो है वो बढ़ने लग जाता है। लेकिन सुनील कुमार वो किस धर्म से हैं और उनके घर को तोड़ने पर ये किस तरीके से जश्न मनाएंगे, ये देखने वाली बात होगी। दोस्तों दोस्तों आपको बता दें कि हाई कोर्ट से पहले सुप्रीम कोर्ट भी क्रिमिनल केस होने पर आरोपियों के घर पर बुलडोजर की कार्रवाई को लेकर सवाल उठा चुके हैं, तीखी टिप्पणी कर चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट ने बुलडोजर की कार्रवाई को साफ तौर पर गलत करार दिया है। उन्होंने बताया है कि परिवार के किसी सदस्य का अपराध आ, से कोई लेना देना नहीं होता है, लेकिन उनके घर को आप किस तरीके से तोड़ सकते हैं ये आधार बना करके कि वो अपराधी है। देश में कानून का शासन है, कोई राजतंत्र नहीं है कि आपका जो मर्जी आएगा वो करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा था दोस्तों कि आरोपी पर दोष बनता है या नहीं, या उसने क्या अपराध किया है, ये तय करना कोर्ट का काम है, आप कोर्ट का काम नहीं कर सकते। किसी आरोपी को गलती की सजा उसके परिवार को नहीं दी जा सकती है। ऐसी कार्रवाई होने पर देश जो है वो इस चीज़ को, देश का कानून जो है वो इस चीज़ को नहीं मानेगा। बुलडोज़र चलाने जैसी कार्रवाई पर हम यकीन नहीं रखते हैं। कानून बैठा हुआ है, कानून को अपना काम करने दीजिए। आप जिस तरीके की नीतियां और तमाम चीज़ें जो लागू करते हुए नजर आते हैं उसको फटाफट बंद कीजिए। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।